नमस्कार दोस्तो रादे रादे श्वागत है आप सबका आपका अपना यूटू चनल रुची राजपूर पर तो दोस्तो मेरा नेक्स्ट ब्लोग आ चुका है इस ब्लोग में हम आपके लिए लेकर आए हैं होम मेर्ट साबुन तो दोस्तो आपने अभी तक मेरे जितने वी इस ब्लोग देखे थे वो सारे ठावलिंग ब्लोग ने लेकर आए हैं आप कैसे नेटरल तरीकेसे घर में बहुत ही आसानी से शाबुन बना सकते और शाबुन बहुत ही नेटरल होगी इसमें कोई केमिकल वाला प्रोड़क्ट नहीं होगा तो दोस्तों इस ब्लोग में हम आपके लिए लेकर आए हैं कि आप कैसे होमेट साबुन बनाएं अगर आप भी मार्केट की साबुन लगा लगा कर वोड हो चुके हैं तो इस ब्लॉग को जरू देखेगा इस ब्लॉग में हम आपको बताएंगे कैसे आप नेच्रल सरीके से और बहुत आशानी से शाबुन ब पत्ती की जरूबत पड़ेगी और इसमें आप हरी नीम पत्ती ही एड़ करना सूपी पत्ती का व्योग नहीं करना तो दोस्तों इसके बाद में हम लेंगे एलोवेरा जो आसानी कि से सभी के घर में पाया जाता है तो आप इस प्रिकार्ट से एलोवेरा ले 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 उसे और अगर आप चाहें तो इसे ऑनलाइन भी एमिजॉन या फ्लिपकाइट से मुगा सकते हैं अगर आप फ्रीजना चाहेते हो तो आप हमें कमें से लिंक आपको शेयर कर देंगे इसके बाद में हम लेंगे हल्दी पावडर जो की सभी के जिसमें पाया था है तो इसमें कोई पिपल्स बगेरा नहीं होते हैं तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं हमने इस प्रकार से एक एक करके नीम की पत्ती तोड़ ली है और अपने बावल में जमा करते जा रहे हैं तो आप इसी प्रकार से कर सकते हो तो दोस्तों हमने अपनी नीम की पत्ती तोड़ी आप लोगर देख हो time ti вже से अपने काटे यह तो यह नग्या है हम अपने काटे हटा दीए हैं आपको मिषय क्पस्ते करें आपको कापस करसे इस प्रकाइगे उन अमारे लगवाग step इसके बाद में हमने जो वाइल लिया था उसमें जो नीम पती हमने अभी दोई है उसमें अब हम इनके लिए एड़ करेंगे तो जैसे कि आप लोग देख रहे इस प्रकार से आपने रख सकते हो इसके बाद में हम लेंगे हल्दी पाउडर तो दोस्तो इसके बाद में हम डालेंगे अब इसमें हल्दी पाउडर तो आप इस प्रकार से आदे चमस हल्दी पाउडर इसमें एड़ कर सकते हो इसके बाद में हम लेंगे जाल तो जाल लेने के बाद जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मैंने जाल ले लिया इसमें अब हम हल्दी एलो वेरा और जो नीम पत्ती हमने दोईदी उसे अब हम इसमें डालेंगे और दोस्तो इसमें हमें पानी का प्रयोग नहीं करना है हमारा ऐसे ही अच्छे से पेश्ट बनके रेडी हो जाएगा तो आईए चलते हैं पेश्ट बनाते हैं हमने अच्छे से पेकर लिया है अब इसके बाद में हम मिक्सर जाल लेंगे तो दोस्तो अब हमारा पेश्ट बनके रेडी हो चुका है तो हमारा पेश्ट अच्छी तरह इसे बन गया और इसे बनाते टाइम आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसे अच्छी तरह इसे पी से ताकि इसमें कोई पती बगेरा ना रह जाए तो दोस्तो अब हम लेंगे ग्रेश्ट लिन सोप बेस्ट तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इसमें कोई केमिकल नहीं होता है ये ग्रेश्ट लिन का बना हुआ होता है और ये बोश शॉप होता है जो आसानी से कट भी जाता है तो आपको इस प्रकार से कट करना है इसके बाद में हम इसके छोटे छोटे फीस करेंगे तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मैंने इस प्रकार से कट लिया है तो इसके बाद में हम एक पहन लेंगे उसमें गरम पानी रखेंगे और दोस्तों जब भी आप ए बनाओ तो एक बात का ध्यान रखना कि आपको डारेक ट्रस पर नहीं रखना है इसी परकार से आप पूई भी पहन लेकर उसमें गरम पानी रखें और दीरे दीरे करके हम इसे जैसे चलाते जाएंगे आप इसी प्रिकार से दीरे दीरे चला सकते हो दोस्तों आपको एक बात का द्यान रखना है कि आप इसे दीरे दीरे करें ताकि यह जले नहीं और हमने जो अपना एलोवेरा हल्दी नीम का पिष्ट बनाया था उसके बाद हम इसमें वो एड करेंगे तो जैसे कि आप लोग देख रहे हो हमारे दीरी दीरी करके पिगलती जा रहे हैं तो इसे इसी प्रिकार से धीमी आज पे आप पिखल गया है अब इसमें हमने जो अपना पिष्ट बनाया था एलोवेरा हल्दी नीम का वो अब हम इसमें एड करेंगे तो जैसे कि आप लोग देख रहे हो तो हलका सा थन्दा कर लिया मैंने इसके बाद में अब हमने जो अपना पेष्ट बनाया था एलोवेरा हल्दी नीम का तो अब हम इसमें एड करेंगे इस प्रिकार से तो जैसे कि आप लोग देख रहे हो आप इस प्रिकार से इसमें चैसरे के लिए हमारी इस्पिन के लिए बहुत अच्छे होते हैं तो अब विसमें विटामिनी कैप्शूल एड़ करेंगे तो पहले हमने प्लिए हैं मिखनी के बाद अब हम हल्किजी आझ पर फिर्षय गरम होने के लिए रखेंगे किसी प्रकार से आप रख सकते हो इसके बाद में मैंने विटामिनी कैप्सूल ले लिये हैं आप हमने दो विटामिनी कैप्सूल लिये हैं जो अपने पेस्ट में एड़ करेंगे तो हमने अपना पेस्ट हलका गरम कर लिया है इसके बाद में अब इसमें हम विटामिनी कैप्सूल एड़ कर देंगे उसके बाद में हम इसे अच्छे से चलाएंगे और अच्छी तरह इसे मिक्स भी कर लेंगे तो मैंने अभी दो विटामिनी कैप्सूल इसमेल कर दिया है इसके बाद में हम इसे हलका सी चलाएंगे ताकि ये अच्छी तरह ऐसे कोई पेश्ट में मिल जाएं तो जैसे कि आप जोंगाना चाहें है हमने अच्छी तरह इसे इसमें मिला लिया है अगर आपके पास यह नहीं है तो आप इस शावन को कटोरी में भी जमा सकते हो हमने इस परकार से अपना सारा पेश्ट डाल लिया है इसके बाद में हम इसे 2-3 घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे तो लगवक 2-3 घंटे में हमारी शावन बनके रेडी हो जाएगी तो दोस्तो 2-3 घंटे हो चुके हैं और हमने अपनी शावन को फ्रिज से निकाल लिया है तो यह हमारी सावन बनके अच्छी तरह से तयार हो चुकी है तो जैसे कि आप लोग देख रहे हो हमारी शावन अच्छी तरह इसे बनके तयार हो गई है तो अभी आप देख सकते हो तो दोस्तो अब हमारी शावन रेडी है और इसको हम आपको यूश करके दिखाएंगे दूस्टे हम अपने हैंडबॉस करेंगे तो जैसे कि आप लोग देख रहे हमने हैंडबॉस किया और इसका रजैन्त आपके सामने है तो जैसे कि आप लोग देख रहे हमने अपने हैंड बास किये हैं आप इससे तरा से दूंके तो दोस्थ ऐसे आप लोग डिके रहे हो हमारे हैंड़ क्रेंड करके जरूर बताईएगा और हाँ इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना बूलें और वेल आइकोन का बटन दबा ले जिससे आने वाले बलॉग या वीडियो से आप मिस ना करें और दोस्तो इस वीडियो को जादा से जादा अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर कीजिए ताकि वो भी इस शावन को बहुत आसानी से बना सके तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लोग में तब तक के लिए रादे रादे